pregnancy ka 8va mahina बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वेट गेन, बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हो रहा होता है, तो ये समय आप इंजॉय तो करें ही करें, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रख के इंजॉय करें ताकि बच्चे का विकास बहुत अच्छे से हो, बच्चा बहुत स्वस्थ जन्म ले। ऐसे में प्रोटीन का बहुत ध्यान रखना है। कई बार ऐसा होता है कि मंथ के अकॉर्डिंग आपका बेबी बम्प नहीं दिखाई देता, आप गायनिक के पास जाते हैं फॉलोअप के लिए, कहते हैं आपका पेट कम लग रहा है, और कई बार डॉक्टर चेक करती हैं या फिर शक होता है तो वो सोनोग्राफी भी लिखती हैं कि डेवलपमेंट कैसा है, बच्चे का वेट आया है या नहीं आया है। तो ऐसे में अगर आपका वेट कम आता है, बच्चे का गर्भ में वज़न कम आता है, आपका वज़न कम है, तो प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले सकते हैं आप। नट्स एंड सीड्स बढ़ा दे, दाल वगैरह बढ़ा दे अपनी डाइट में। डॉक्टर या तो प्रोटीन बिस्किट्स या प्रोटीन पाउडर कुछ सप्लीमेंट लेने को कहेंगी, उसको भी आप दूध के साथ ले सकते हैं। प्रोटीन डाइट में बढ़ाना एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन होता है जो कि बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, टेस्ट के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। बच्चे का दिमागी विकास तेज़ है, वो हर चीज़ सीख रहा है, जो भी आप कर रहे हैं वो आदतें, वो संस्कार उसके अंदर जा रहे हैं। इसलिए अपने विचार, व्यवहार का बहुत ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा गुस्सैल स्वभाव, चिड़चिड़ापन, ईर्ष्या, द्वेष, ये सब अपने अंदर ना आने दें। सारे तामसिक विचार हैं। बड़ा ही शुद्ध, सात्विक, शांत और अच्छा प्रसन्नचित रहने की कोशिश करें ताकि एक नई ज़िंदगी और बड़ी ही खूबसूरत बने। पेन, बॉडी के अंदर डिस्कम्फर्ट और पेन बढ़ना स्वाभाविक है, अब होगा। तो ऐसे में हल्की एक्सरसाइज आपको बहुत एनर्जेटिक, बहुत पॉजिटिव और मूड को भी बहुत अच्छा रखेगी और बॉडी के अंदर जो डिस्कम्फर्ट है उससे भी निजात दिलाएगी। सो, थोड़ी एक्सरसाइज, थोड़ा वॉक ज़रूर करें। वॉक करने जब जाएं तो एक छोटी सी पानी की बॉटल अपने साथ रखें क्योंकि हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आठवां महीना आ गया है। इस समय की सबसे इंपॉर्टेंट सावधानी ये है कि अब तक आप खूब अच्छे से काम कर रही थी, सब कुछ कर रही थी, लेकिन अब काम करते वक्त एक बात ध्यान रखनी है कि लॉन्ग आवर्स में बहुत ज़्यादा देर तक एक जगह खड़े रहकर, किचन के प्लेटफॉर्म पे खड़े रह के आप दो दो घंटे के एक डेढ़ डेढ़ घंटे काम ना करें। जो काम बैठ के हो सकता है वो आप बैठ कर करें। फ्लोर पर आप बैठ सकते हैं, उसमें कोई चिंता की बात नहीं है। फ्लोर पर बैठना नॉर्मल डिलीवरी के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है, तो फ्लोर पर बैठ के काम कर सकते हैं आप, लेकिन लॉन्ग आवर्स तक आपको खड़े नहीं रहना है। पैरों में पेन हो सकता है, सर्कुलेशन में दिक्कत आती है और आपको डिस्कम्फर्ट भी तो बढ़ेगा। इसलिए एक पोजीशन में खड़े ना रहें, कुछ काम बैठ के कुछ खड़े होकर करें। आपके जॉइंट्स थोड़े से लूज होंगे हार्मोनल चेंजेस की वजह से, तो ऐसे में सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त कुछ सपोर्ट, हैंड रेल्स को ज़रूर पकड़ लें। स्टेयर्स से नीचे उतर रहे हैं, दो तीन स्टेप ही हैं, लेकिन सपोर्ट ज़रूर लें आप। तो ऐसे के तो इन बातों का ध्यान रखने से आप चलते फिरते, उठते बैठते स्लिप नहीं होंगे, गिरेंगे नहीं और आप बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे। आशा करती हूँ आप इन तरीकों से अपना पूरा ख्याल रखेंगे। Thanks for watching, stay tuned.